हेई गाइस वालकम टो सिक्षार्ट आज अपके लिए हम लेकर आए बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो क्योंकि इससे आपके दिवाले सेलिब्रेशन्स दो गुने होने वाले हैं आप लोगों ने एक्जाम्स दे ही दियोंगे ये एक्जाम स्टार्ट होगे दोस्तों 28 ऑफ 2018 से 28 ऑक्टूबर और 31 ऑक्टूबर को जीकी के पेपर थे दोस्तों और उसके अलावा बाकी डेज में सब्जेक के पेपर थे तो डेफिनिटली आप लोगों ने बहुत अच्छी प्रप्रेशन कियोंगी और अच्छे से एक्जाम दियोंगे तो आप यहां पर इनलाइसिस आपको प्लीज हमारा चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए क्योंकि हम आपकी लिए ऐसे ही बहुत इंपॉर्टन वीडियो लेकर आरे साथ में हम सिलेबस के भी कंटेंट वाइस भी हम बहुत अच्छा मट्यरे प्रवाइड कर वाइड कर आपको तो प्लीज हमारा चैनल सब्स अच्छा में 100 कुश्चा यह जो के 200 मार्क्स के थे दो पूरे मिलागर के था एक कुश्चा था दो नंबर कर आपको यहां पर बेस गाइपर में इसके लिए तो आपको तु आवर्स का टाइम दिया गया था अब हम अनलाइस कर लेड़े थे पेपर को की पेपर का लेवल क् देखते हैं हमारे पेपर में क्या के subject आये थे रजस्तान GK आये थी, psychology आये थी, polity आये थी, current आये थी, economics आये थी और कुछ mislainist questions भी थे, इंडिया GKK, world GKK, world, हम क्या सबते हैं, geography के, इंडियन जेग्रोफिक के से बहुत सारी questions आये थे, तो दोस्तो हमारा ही पेपर दो शिफ्ट में हुआ था 28 और 31 को अगर जोसम जीके की बात करें राजस्तान जीके तो दोनो ही डेज में 28 अक्टूबर को भी और 31 अक्टूबर को भी इजी से मॉडरेट आई थी तो देखते ही सॉल्व हो रहे थे जैसे की कला जी वाला कोश्चन था बहुत से कुश्चन थे जो काफी इजी थे और कुश्चन थोड़े मॉडरेट थे जिने हर को यह सॉल्व नहीं कर सकता था उनके लिए थोड़ा आपको preparation की और mindset रखने की ज़रु थी दूसरा portion दोस्तो था psychology का रजस्तान जी के के लगबग 45 से 50 questions आपके paper में आये थे psychology की questions थे लगबग 20 questions psychology के आये थे और ये काफी easy question थे easy हम इने बोलेंगे क्योंकि लोगों ने easily crack कर लिया तो psychology का पिपर 28 को भी और 31 को भी easy ही रहा था पॉलिटी का दोस्तों पोजिशन बात करें बहुत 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 डिफिकल्ट रहा था very very difficult 28 को भी बहुत डिफिकल्ट था और 31 को भी बहुत डिफिकल्ट इसे इसे questions आए थे आर्पेसी का मेंबर कौन है जो की रजिपाल बने है कौन से सीम है मतलब हर बहुत ही बहुत डिफिकल्ट ट्विकल्ट ट्वेंटी से थर्टी इस बिफोर की questions ऐसे आए थे जो भी आपको बिल्कुल भी मालूम नहीं होंगे बुक से भी बाहर थे आईवन गूगल पर सर्च करने पर भी नहीं मिल रहे थे तो पॉलिटी का लेवल हम कहना चाहेंगे यह वेरी वेरी डिफिकल्ट लेवल था यह आपकी कट ओफ को कम करने वाला है मतलब कि इससे कट ओफ पे सीधा सीधा यसर पड़ेगा इससे सिलेक् नहीं बहुत ज़दा डिफिकल्ट थे स्पोर्ट से कशचन है थे 28 वाले में स्पोर्ट से करी तीन कुश्चन आया थे 31 में स्पोर्ट से सीधे कुश्चन देखा गया था इसके अला दोस्तों काफी ठीक था कोश्य यह ता कुश्चन टे गरंड के बहुत ज़दा हम इस आप चोपआ हम गई भीड ऑर घ्रफी अगे क्या सकते ह 10 दो ऑवर्ल हम पेपर फर्स अट वर्ल सकते हैं कि अगर आपने इस पड क्रेसे पर सेफिकल्ट रहा है ऐगर अपने इस पेपर में आपने इस्च wizard करदिये श्रूशन्स बहुत बढ़ी गsong पैप नहीं अबनते हैं स्टी पार मेरे बंगार सकोटेगर, अबने सब्जक्त एफ नादे करते हैं सब्जक्त में में इतने सालों के उसमें युजी किया सांग टैसिक्त नहीं बनगे हैं क्लिए सब्सक्ति उसे सब्सक्तित नог pursue तो आपने मार्क्स ला सकते हैं लेकिन जी के पेपल में मार्क्स लाना उतना इजी टास्क नहीं रहता है हमारा एक सब्जक्ट अगर स्ट्रॉंग होता है तो डेफिनिटली हमारा दूसरा वीक पोजिशन रहता है पर फिर भी यहां पर आप साइकोलोजी में मिला करके आपका परितीश यहां पे आपने अच्छा स्कोर किया होगा और करंट मेनखी स्कोर अर्जसथां जी के तो में कहीं कि रजसां केकि मिल करके आपका उच्छा स्कोर हो गया होगा तो इस भी साफ से अगर ऎपके 50ustions बन गें तो आप बहुत अच्छी जगै आप बहुत बेस्ट तो आपर अवरेज पोजिशन में हैं क्योंकि पॉलिटी, करेंट, एकनोमिक्स, मिसलेनिस कोईशन इतने एजी नहीं थे और पॉलिटी में तो आपके सकते हैं इंपॉसिबल टास्क जैसा था अगर आपने कुछ गैस लगाया तो इक वो कालक सीन है जो कि हमेशे सही नहीं होत है तो इस तरीके से हमने पेपर फर्सक अनलिस थे लिया है दोस्तों कि अगर आपकी 50 कॉस्चिन सही बन रहे है तो आप बहुत है अच्छी बहुत ही अच्छी यह स्चैंग करे एं दूसर दोस्तों पेपर था जो की सब जचेक का पेपर था इसमें 150 क्यूं सापको देखने बढ़िस कि दोस्तों सभी पहने सुचल साइंस, हिंडी, इंगलिस, साइंस, साइंस, मैस, यह उस міरे की सब्सक्राइब थैपने लिए अलग अलग अनलाइसbus करेंगे इस वीडियो में हम एनलाइस करेंगे इंगलिश की बारे में दोस्तों जिसा की हम देख पा रहे हैं, हमारे सामनी प्रीवेस की कुट अप दी है, हिंदी के बाद में जो साकेंद हाईस कुट नहीं है, पिछली बार वो इंगलिश की गयी तोस्तों जेनल मेल और ज्जेनल फीम जैसे कि GK का पेपर डिफिकल्ट हो ना साथ में जो रीट वाले लोगों को जॉइनिंग मिल गई है हाला कि रीट से थार्ड ग्रेट के टीचर बनते लेकिन फिर भी कही न गई अगर कोई सेटल हो जाता है तो फिर उनका जो साकेंड पेपर में अपियर होने का है वो रेशो कम हो जाता है और इस साथ से आपका थोड़ा कॉंपेटिशन कहीं न कहीं कम हुआ होगा तो हम इस कटफ को 15 से 20 मार्क्स तक कम मान सकते हैं तो हम कहा सकते हैं 350 तक या फिर 355 तक आपकी ये कटफ जाने की संभावना है इंग्लिश की इस बार 2018 में यह जो हमने आपर नोट की गई है यह प्रिवेस यर की और यहां पर हम एक्सप्टेड कटफ आपके सामने लिख रहे हैं इस बार अगर आप लोगों की 315 तक भी नंबर आ रहे हैं तो आपका सेलेक्शन हो जाएगा और दोस्तों वीमन में अगर हम बात करें तो इसे भी थोड़ी कम जाएगी स्लाइटली डिफरेंस यहां पर आजाएगा तो 310 तक भी कट आफ जाने के चांसे हैं ऐसी में इंग्लिश सब्जेक्ट में दोस्तों इंग्लिश की सब्जेक्ट बाकि यह जैसे कि मैस और संसे कंपरेजन में हाई है बट स्चिल हिंदी से काफी थोड़ी वहत कम जाने वा कि दोस्तों अगर हम बात करें तो 366.28 तो इस बार हो सकता है यह कट आफ साड़े 300 पर आजाए क्योंकि थोड़ा बहुत कम हमें स्लाइटली डाउनवर्ड मुवमेंट हमें देखने को यहां पर मिल सकता है MBC में दोस्तों पिसली बार 357 गई है तो इस बार हो सकता है यह तालिस के बीच में तो इस प्रकार दोस्तों आप अपनी कैटागरी में आप जिस भी कैटागरी में बिलोंग करते हैं 10-15 मार्क्स आप कम करके देख सकते हैं 10-15 मार्क को कम होने की संभाव ना हमारे यहां पर नजार आ रही है अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों के साथ में शेयर कीजिए दोस्तों बैल आगन प्रेस जरूर कीजिए ताकि आपको हमारे सारे नोटिफिकेशन मिलते रहें थांकियो सो मच